नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की कहानी है, जो होता है अच्छे के लिए होता है। एक दिन किसी राजा के हाथ की उंगली कट गई। इस पर पास खड़े मंत्री ने राजा से कहा, कोई बात नहीं महाराज, जो होता है अच्छे के लिए होता है। यह बात राजा को ना तो समझ आई, ना ही अच्छी लगी। उसने मंत्री से कहा, तुम ये क्या कह रहे हो? एक तो मेरी उंगली कट गई है और तुम कह रहे हो जो होता है अच्छे के लिए होता है। इसमें मेरा क्या अच्छा होगा? राजा ने कहा अच्छा ठीक है, जो होता है वो अच्छे के लिए होता है तो फिर मैं तुम्हें कारावास में डाल देता हूँ। फिर कहना, जो हुआ अच्छा हुआ। और उसने मंत्री को कारावास में डलवा दिया। अगले दिन राजा अपने सैनिकों को लेकर शिकार करने जंगल में गया। मगर जंगल में राजा तथा उसके सैनिकों को वहाँ के जंगली कबीले वाले लोगों ने पकड़ लिया। कबीले के लोगों ने एक एक करके सारे सैनिकों की बलि चढ़ा दी। मगर जब राजा की बारी आई तो उन्होंने देखा राजा की उंगली खंडित है, अंत उसकी बलि नहीं दी जा सकती, इसलिए उन्होंने राजा को छोड़ दिया। राजा जंगल से जैसे ही महल में आया और सीधे मंत्री के पास जा पहुँचा। उसने मंत्री से कहा, मुझे माफ़ कर दो, तुम बिल्कुल सत्य कह रहे हो। जो होता है वह अच्छे के लिए होता है। आज मेरी जान इस कटी हुई उंगली के कारण बच गई, वरना मैं आज जीवित नहीं होता। तब मंत्री ने कहा, माफ़ी मत मांगिए महाराज, मैंने कहा था ना, जो होता है अच्छे के लिए होता है। मैं तो आपको धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि आपने मुझे कारावास में डाला दिया, अन्यथा मैं भी आपके साथ जाता और आप तो बचकर आ जाते, मगर मेरा तो काम तमाम ही हो जाता। शिक्षा जो होता है अच्छे के लिए होता है। धन्यवाद।